Hi everyone, welcome back to another video. और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या हम Mysore Sandal Soap को अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं, और अगर हम अप्लाई करेंगे तो क्या परिणामों का सामना हमें करना पड़ेगा। तो आज जानेंगे इस वीडियो में, तो आखिर तक बने रहिएगा। करते हैं अपनी वीडियो को शुरू। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस सोप का टी एफ एम आता है 80% का और ग्रेड रहता है सोप का 1। इसका पी एच वैल्यू आती है 7 से 8 के बीच में और इस सोप से काफ़ी अच्छी स्मेल आती है, काफ़ी सॉफ्ट रहता है हमारी स्किन में ये सोप। बट क्या इतनी चीज़ें किसी सोप को सफिशिएंट बनाती है फेस में लगाने के लिए? नहीं, सोप के इंग्रेडिएंट भी काफ़ी ज़्यादा मैटर करते हैं इन चीज़ों में। बात करी जाए इस सोप के रिगार्डिंग तो इस सोप में आर्टिफिशियल फ्रेगनेंस, आर्टिफिशियल कलरों का सहारा लिया गया है। और मैंने रिसेंटली एक आर्टिकल पढ़ा था और उस आर्टिकल में लिखा हुआ था कि अगर आप आर्टिफिशियल फ्रेगनेंस को इस्तेमाल करते हो तो आपको एलर्जिक इन्फेक्शन होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। और मुझे कोई अभी तक ऐसी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी, आशा है कि आगे भी ना करना पड़े। जब मैंने सोप को अपने फेस पे अप्लाई किया तो इसने मेरे फेस को अच्छी तरीके से क्लीन किया, बट मुझे थोड़ा बहुत ड्राइनेस अपने फेस पे महसूस हुई। ये नहीं कह रहा कि बहुत ज़्यादा ड्राई करता है, बट थोड़ा बहुत तो ड्राइनेस ये करता ही है। इसका कारण ये हो सकता है कि हमारे फेस की स्किन बॉडी की स्किन से काफ़ी ज़्यादा डेलिकेट होती है, इसीलिए फेस की स्किन काफ़ी जल्दी रिएक्ट करती है किसी भी प्रोडक्ट के साथ। बट बॉडी में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, काफ़ी अच्छा झाग प्रोवाइड करता है, काफ़ी अच्छी क्लीनिंग ये करता है। जैसा भी मुझे लगा ये सोप अपने फेस पे अप्लाई करने के बाद, वैसा ही मैंने आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करी है। बट हो सकता है कि आपके सिनेरियो में केस अलग हो कि आपके फेस को बिल्कुल भी ड्राई ना करे, बट जैसा मुझे लगा वैसे मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। आशा है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाना। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।